जी ये स्रीष्रारी को आस कर यह टोपिक है वेस्वल एंजिंसरी इंपॉर्टन फिल्ड जो टेक्निकल इंजिंसरी है। पिखिए नाने एक में छाईबर से पनी सकाफले कि और में चाना आजे वान आज हम पम आजए। अर्फम का फोल जाज़ान आज़ा को umोना कोarád गेम्ले करें जी बां के महden खाले हम्ले नहीं अनला विफ मैं तुल करते है यह सबसे पहले fine soil भी नहीं आएगा यह पोर्स स्टार्ट हो गया है ठीक है sand तक जो हमने पड़ा है clay, silt और sand यह तिनों आती है fine soils में अब gravel, boulders and cobbles यह आ जाती है coarse soil में ठीक है अब हमने soil रूपर नहीं है वह है gravel, gravel की यह तो स्टार्ट होती है good foundation material नंबर two point is good foundation material इसलिए है क्योंकि यह gravels यह पत्थर होते है ठीक है coarse soil है यह यह बड़े पत्थर होते हैं उनकी ताकत बहुत जाद होती है वह और आमसे तूटते नहीं है इसलिए इनको foundation इसलिए में बेरिंग की यह road foundation में इसलिए जाता है थाके यह load bearing इनकी capacity जाता होती है इसलिए से number three high frictional resistance high frictional resistance इसलिए से क्योंकि यह gravels जोते हैं इनके तर्मयान जब यह आपस में low cup हो जाते हैं तो यह slide नहीं करते है ठीक है जब यह slide नहीं करते हैं और slide इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि यह low cup हो चुके हैं और low cup होने की वज़े से इनकी frictional resistance यह friction की वज़े से बहुत ज़्यादा इनके दर्मयान मुजूद होती है यह move नहीं कर सकते हैं उसके बाद आगे ही इनकी shape किस किस टाइम की है angular होती है sub-rounded and rounded angular का मतलब यह है जी angular ऐसे हो गए कि जिस तरह से यह angular ठीक है sub-rounded, sub-rounded का मतलब है यह full round नहीं, rounded और rounded पूरा goal है अब सबसे पहले यह बात याद रखें कि जो angular particles है, angular particles जो है कहां से मिलते हैं तक है ہیں यह crunch-end plants आते हैं हमारे पास, छो पहले बड़े rocks को तोडते है तो फॉक्थे आते हैं पढ़र को तोरते हैं जिस टाज़ कि जाते हैं, भूस को प्यार्स मुज़ से ङसे मूवद जाते हैं यह जिस कोता रोंड यह से मिलता है घनलतों नहीं ताकि रोड को उपर से क्षटर्चर्चर की बाइन हो। उसके बाद ही पर्जाइबिलिटी, यह इस वाद जास है क्योंकि इन दमाइन बड़े सुराह होते हैं, बहुत बड़े सुराह होते हैं। बहुत बड़े गयां जानग सब्ड़ाइब तो पॉनी असानी सी ऊपर से नीचे की जानग जा सकता है। यह यहीं कि सरफिस उफसे ल जिसने कोपकुप कृणों तो भाट होते हैं अन्य गेंग deeply निजने हो जाएगी, जिसन corridor कोफ में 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 भाट में उमनार बाल को में पजाएगी खीजिजिजिये झाइगें जिसके अंदर कोबल्स जो होते हैं जिसके अंदर कोबल्स जो होते हैं 60 mm से लेके 200 mm तक जिनका साइज हो वह होते हैं स्वागल्स ओर कोबल्स और वहां थे साइज होते हैं 25G उसके इस फरोफिया पानाे कट अधेड़ और वहला है जाएंध जाएंध नहीं है दो इटेटी पोफ सोईल है वो उसके इंदर और्केनिक मैंटर की चैशन बहुत ज़्यादा है इसलिए कोई भी गार या कोई भी रोड का स्ट्रक्चर बनाना हो तो इसकोशिश की जाती है उन्पर का डेड़ फोटी या दो फोटी का जो मिटी है रिमूव कर दी जाए और उसके बाद जाके फुटिंग लगाई जाए रा। उसका स्ट्रॉक्चर ट्यांग किये। फ्रैंक पॉांट कि एज़िए विक और स्ट्रॉंग की स्ट्रॉक्चर वा बिंकुल आसी बात है अगर जमीन के अंदर आपने किसी जगह पर कुई पत्ते लगड़ी दबाई हुई है और उपर मट्री डाली है तो आप पाउं रखे तो कभी भी अपना पाउं आपकी जगह पर नहीं रहेगा और नीचे दांस जाएगा ठीक है तो यही बात यह कहा रहा है कि वीक होगी और स स्पॉंजी स्ट्ट्ट्ट्ट्र यहाए कि इनके अंदर बहुत ज़्यादा पॉर्ज होते हैं तो वो चीज फुली डेंसिफाइड नहीं होगी और उसके पाउं रखेंगे तो यह पॉर्ज हो जाएग तो यहाज़ लाग एंगे लाज्ग वॉलियम चेंज अनन लोड अभ जाएगी, तो लाज़ वोलियम चेंजज जो जाएगा उसका, वोलियम रडिउस और मुझाज़ रड़ूड डालेंगें, इसलिए लाज़ वोलियम चेंज़ अंडर लूड आगीगा, उसके बाद एक कटेन हाई मॉइस्टर कोईट हो अूट्स था हई है, वो उसके बाद एक इसका नदब यह है कि स्ट्रेंट जो है वह बहुत ज्यादा हद तक गिर जाती है अगर जमीन के अंदर और गैनिक मेंटर के कॉंसेंट्रेशन टू परसंट से ज्यादा हो ठीक है तो इसी होज़े से ऐसी सोय को कभी भी आप फांडेशन के लिए इस्तमाल नहीं कर सकते